शासन द्वारा आयोजीत पी एटी परीक्षा 2021 हेतू संपूर उतर प्रदेश में परीक्षा केंद्र आवंटित किये गये थें जिसके क्रम में महराला परताप इंचर कॉलेज सिविल लाइन गुड़कपूर को परीक्षा केंद्र बनाये गया था जिसमें परिक्षा देने हेतु दो फरजी अभ्यार्थी सॉल्वर के रूप में उपस्तित हुएं जिसमें दो मुन्ना भाईयों की पोल खुल गई और दोनों कैंट पुलिस के हत्ते चड़ गए और दोनों को कैंट पुलिस ने गरफतार कर जेल भेज दिया जिनकी पहचान प्रशांत कुमार पुत्र नंद किशोर सिंग निवासी सिर्जुआ पोस्ट बाउ बगीचा थाना महेसकुट जनपद खगरिया बिहार अविशेक कुमार पुत्र कमलेश कुमार निवासी रतनपुरा पोस्ट लहिल पार थाना बरियापूर जनपद देवरिय के रूप में हुई है जिनके पास दो आधार कार्ड एक प्रवेस पत्र वा एक वीव मोवाइल बरामत किया गया आपको बताती चले कि आरोपी प्रशांत कुमार पैसे लेकर वास्तवी का परिशाती के अस्थान पर उसका पहशान पत्र वा प्रवेस पत्र लेकर सॉलवर के रूप में सम्मिलित होता था जिसके संबंद में संबंदित अभियारती से उसके बदले में पैसे प्राप्त करता था इसी क्रम में 24 अगस्त को अभियुक्त अभियारती अविश्य कुमार के अस्थान पर परिक्षा केंडर पर प्रवेश पत्र हल करने ही तू उपस्तित मुगदमा अपराद संख्या 558-2021 धारा 419-420-465-468-471-120B IPC वाद 10 सर्वजिनिक परिक्षा अधिनियम 1988 पंजिकरित किया गया था किरफतार करने वाली टीम में थाना कैंच के प्रभारी निक्षक सुधीर कुमार सिंग, चौकी प्रभारी जटेपूर, उपनिरक्षक हित्यानंद पांडे, कॉंस्टेबल गुविन दिलाल और कॉंस्टेबल अंकित यादो शामिल थे